जय की मैं हूँ Priyanka Damor और आप देख रहे हैं Radio Veritas Asia की Hindi Service. कलीसियाई समाचार में आप सभी का स्वागत है। कलीसियाई समाचारों में प्रमुख है। वेटिकन ने भारतीय धार्मिक विवाद पर पूर्वी चर्च के फैसले का समर्थन किया। कारितास पोलैंड द्वारा यूक्रेन के युद्ध पीड़ितों के लिए मदद जारी। भारतीय धर्म बहन के नाम पर रखा जाएगा केन्या के कैथोलिक अस्पताल का नाम। कोलकाता की मिशनरी ऑफ चैरिटी ने चुना नया सुपीरियर जनरल। गुजरात में सिस्टर का कथित जबरन धर्म परिवर्तन मामला रुका। मुलक्कल मामले में लैंगिक न्याय के लिए अभियान। गुड फ्राइडे पर शराब पर प्रतिबंध लगाने की मांग करने वाले कैथोलिक राजनेता की निंदा। अरुणाचल के बिशप ने बच्चों से यूक्रेन के समकक्ष के लिए प्रार्थना करने की अपील की। पास्टर पर आदिवासी लोगों का धर्म परिवर्तन करने का आरोप। रेड चर्च Indore में 13 मार्च को पवित्र बालकपन का पर्व मनाया गया।
Radio Veritas Asia आपके लिए लेकर आए हैं RVA mobile app. RVA mobile app पर हमारे विभिन्न प्रकार के कार्यक्रमों का लाभ लें। हमसे जुड़ें और एशियाई ईसाइयत की आवाज़ का हिस्सा बने। आज ही ऐप स्टोर एवं प्ले स्टोर से RVA मोबाइल ऐप डाउनलोड करें।
अब जानते हैं समाचार विस्तार से। वेटिकन ने भारतीय धार्मिक विवाद पर पूर्वी चर्च के फैसले का समर्थन किया। वेटिकन ने पूर्वी संस्कार चर्च के पांच दशक से चल रहे विवाद को समाप्त करने के अपने नवीनतम प्रयास में भारत के सिरो मालाबार चर्च के मुकदमे में एकरूपता का पालन करने के निर्णय का समर्थन किया है। ओरिएंटल चर्च के लिए वेटिकन की कलीसिया के प्रीफेक्ट कार्डिनल लियोनार्डो सैंड्री ने चर्च के बिशपों के धर्मसभा के पिछले अगस्त के फैसले का समर्थन किया, जिसमें मुकदमेबाजी में एकरूपता अपनाने और इस मुद्दे पर सभी मतभेदों को समाप्त करने का निर्णय लिया गया था। सिरो मालाबार चर्च के प्रमुख आर्च बिशप कार्डिनल जॉर्ज अलनचेरी ने 11 मार्च के एक पत्र में बिशपों, पुरोहितों और सामान्य लोगों को कार्डिनल सैंड्री की विज्ञप्ति जारी करते हुए कहा, यह मूल रूप से धर्मसभा के निर्णयों के लिए साथ जाने का निर्देश है। कारितास पोलैंड द्वारा यूक्रेन के युद्ध पीड़ितों की मदद जारी। कैथोलिक कलीसिया के उदार संगठन की कारितास पोलैंड शाखा द्वारा यूक्रेन के युद्ध पीड़ित लोगों की मदद जारी है। संगठन द्वारा मदद उन सभी लोगों को दी जा रही है जो युद्धग्रस्त देश से भाग रहे हैं।
अथवा पोलैंड में सुरक्षा की खोज कर रहे हैं। पिछले 24 फरवरी से युद्ध के कारण करीब 1.5 लाख यूक्रेन वासियों ने पोलैंड की सीमा पार किया और शरण की खोज कर रहे हैं। इस पूरे समय में कारितास पोलैंड ने स्थानीय धर्म प्रांतों एवं यूक्रेन के अन्य संगठनों के साथ काम किया है। पोलैंड की कलीसिया के सहयोग से करीब 650 अनाथ एवं विभिन्न प्रकार के दिव्यांग बच्चों ने पोलैंड में अपने लिए सुरक्षित आवास पाया है, जहां कुल 2000 बच्चों के रहने की सुविधा उपलब्ध है। भारतीय धर्म बहन के नाम पर रखा जाएगा केन्या के कैथोलिक अस्पताल का नाम। पूर्वी अफ्रीका के केन्या में एक धर्म प्रांत ने कैथोलिक अस्पताल का नाम एक भारतीय मूल की धर्म बहन के नाम पर रखने का फैसला किया है, जिनकी सड़क दुर्घटना में मौत हो गई थी। केन्या में काकमेगा के बिशप जोसेफ ओबनी सागवे ने घोषणा की कि इटांडो मिशन का नाम सिस्टर सुनीता कोन्सिकियाओ यूसेबिया कोलाको के नाम पर रखा जाएगा, जिन्होंने चर्च द्वारा संचालित स्वास्थ्य केंद्र में काम किया जब तक कि दुर्घटना में उनकी मृत्यु नहीं हो गई। वह इक्यावन वर्ष की थी। तीन मार्च को अंतिम संस्कार की अध्यक्षता करते हुए धर्माध्यक्ष ने कहा कि धर्म बहन की आत्मा और विश्वास मिशन अस्पताल और केन्या के समुदाय में परमेश्वर के लोगों के साथ रहेगा। कोलकाता के मिशनरी ऑफ चैरिटी ने चुना नया superior general. Missionary of charity कलीसिया ने सिस्टर एम जोसेफ को अपना नया सुपीरियर जनरल चुना है। चुनाव 12 मार्च को पूर्वी भारत के कोलकाता में मंडली के मदर हाउस में हुआ था। सिस्टर जोसेफ ने सिस्टर मेरी प्रेमा की जगह ली, जो एक जर्मन थी, जिन्होंने पिछले तेरह वर्षों से कोलकाता की सेंट मदर टेरेसा द्वारा स्थापित मंडली का नेतृत्व किया था। गुजरात में सिस्टर का कथित जबरन धर्म परिवर्तन मामला रुका। पिछले हफ्ते ईसाई मीडिया संगठनों ने संतोष के साथ नोट किया कि गुजरात में एक स्थानीय अदालत ने वडोदरा में मिशनरी ऑफ चैरिटी के खिलाफ एक हाई प्रोफाइल जबरन धर्म परिवर्तन मामले में सभी कानूनी कार्रवाई को रद्द कर दिया। उन्होंने यह भी बताया कि मामला अभियोजन पक्ष ने स्वीकार किया है कि उनके खिलाफ आगे बढ़ने के लिए कोई गंभीर आधार नहीं था। हालांकि धर्मनिरपेक्ष मीडिया की रिपोर्ट में कहा गया है कि मिशनरी ऑफ चैरिटी के खिलाफ कथित जबरन धर्मांतरण मामले की जांच तब तक रोक दी गई है जब तक कि सुप्रीम कोर्ट गुजरात सरकार द्वारा दायर अपील पर फैसला नहीं सुना देता। सुप्रीम कोर्ट के समक्ष अपनी अपील में गुजरात सरकार ने अगस्त 2021 के गुजरात उच्च न्यायालय के आदेश को चुनौती दी थी, जिसने गुजरात धर्म स्वतंत्रता अधिनियम 2003 की कई धाराओं के संचालन पर रोक लगा दी, जिसके तहत प्राथमिकी के खिलाफ मिशनरी ऑफ चैरिटी दिसंबर 2021 में पंजीकृत किया गया था।
मुलक्कल मामले में लैंगिक न्याय के लिए अभियान। 14 जनवरी 2022 को बिशप मुलक्कल मामले पर कोट्टायम सत्र अदालत के फैसले के बाद अभियान उभरा। बलात्कार के आरोप सहित विभिन्न अपराधों के आरोपी को बरी करने के फैसले की कई कानूनी आलोचना की गई। प्रकाशमान क्योंकि इसने उत्तरजीवी और अभियोजन पक्ष के कई अन्य गवाहों की गवाही को अनुचित रूप से बदनाम किया और उसके चरित्र और उद्देश्यों पर आक्षेप लगाया। फैसले के खिलाफ आक्रोश ने उत्तरजीवी और उसका समर्थन करने वाली धर्म बहनों के छोटे समूह के लिए समर्थन बढ़ाया। उत्तरजीवी को समर्थन के सैकड़ों हस्तलिखित पत्र भेजे गए, जिसे सोशल मीडिया पर भी साझा किया गया। यह व्यापक रूप से रिपोर्ट किया गया था और नारीवादी मानवाधिकार रक्षकों, संबंधित ईसाइयों और अन्य नागरिकों के एक समूह को एक साथ लाया गया था। गुड फ्राइडे पर शराब पर प्रतिबंध लगाने की मांग करने वाले कैथोलिक राजनेता की निंदा। एक कैथोलिक राजनेता की मांग है कि तमिलनाडु में राज्य सरकार गुड फ्राइडे पर शराब की दुकानें बंद रखे। इसके बाद सोशल मीडिया पर इसका विरोध शुरू हो गया। तमिलनाडु अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष पीटर अल्फोंस ने मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने 3 मार्च को उनसे 15 अप्रैल को सभी सरकारी शराब की दुकानों को बंद करने का आग्रह किया। उन्होंने कहा कि ईसाई समुदाय के साथ सम्मान और एकजुटता के प्रतीक के रूप में शराब की दुकानों को बंद कर दिया जाना चाहिए, जो कि गुड फ्राइडे के दिन उपवास और परहेज के साथ यीशु मसीह के दुख भोग और मृत्यु की याद दिलाता है। अल्फोंस ने 9 मार्च को सोशल मीडिया पर पत्र को सार्वजनिक कर दिया, जिससे नेटिजन्स और राजनेताओं से तत्काल प्रतिक्रिया हुई, जिन्होंने इसे अनावश्यक और बुरा विचार के रूप में वर्णित किया। अरुणाचल के बिशप ने बच्चों से यूक्रेन के समकक्ष के लिए प्रार्थना करने की अपील की। भारत के सबसे दूरस्थ धर्मप्रांत के कैथोलिक बिशप ने बच्चों से युद्धग्रस्त यूक्रेन में अपने समकक्षों के लिए प्रार्थना करने की अपील की है। मियाओ के बिशप जॉर्ज पल्लीपराम्बिल ने 10 मार्च को यूक्रेन के निप्रो शहर में किंडरगार्टन पर रूसी हवाई हमले के तुरंत बाद अपील की। सेलेशियन धर्माध्यक्ष ने सभी को संबोधित एक नोट में कहा, मैं धर्म प्रांत में अपने सभी बच्चों से अपील करता हूँ कि हमारे पिता यूक्रेन में पीड़ित बच्चों और परिवारों के लिए जितनी बार संभव हो सके प्रार्थना करें। पास्टर पर आदिवासी लोगों का धर्म परिवर्तन करने का आरोप। पूर्वी राज्य झारखंड में आदिवासी लोगों को ईसाई धर्म में लुभाने के लिए धर्म प्रचार सत्र आयोजित करने के लिए एक पास्टर की गिरफ्तारी की मांग में एक सिख समूह द्वारा एक हिंदू संगठन में शामिल हो गया है। विश्व हिंदू परिषद ने पास्टर रवि सिंह और उनकी पत्नी पर जमशेदपुर शहर के गोलमुरी इलाके के नानक नगर में अपने घर से चंगाई सभा आयोजित करने का आरोप लगाया। विश्व हिंदू परिषद और एक सिख संगठन झारखंड गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी ने 27 फरवरी को पास्टर सिंह के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर उनके खिलाफ कार्रवाई करने में विफल रहने का आरोप लगाया।
मीडिया रिपोर्ट में कहा गया कि राज्य पुलिस ने उस दिन पास्टर सिंह को कुछ समय के लिए हिरासत में लिया, लेकिन शाम को उन्हें रिहा कर दिया। झारखंड सरकार के आदिवासी सलाहकार परिषद ने सदस्य रतन तिर्की ने पास्टर के खिलाफ धर्म परिवर्तन के आरोप से इनकार किया है। रेड चर्च Indore में 13 मार्च को पवित्र बालकपन का पर्व मनाया गया। सुबह आठ बजे बच्चों ने जलती हुई मोमबत्ती हाथ में लेकर जुलूस के रूप में गिरजाघर में प्रवेश किया। फादर सिबी जोसेफ, फादर आयकरा तथा फादर सुरेश सोनवानी ने पवित्र मिस्सा अर्पित की। अपने प्रवचन में फादर सिबी ने कहा, बच्चों को शिक्षित करने के साथ ही उनमें अच्छे गुणों को तथा आध्यात्मिकता को विकसित करना हम सबका कर्तव्य है। बच्चे बड़े होकर समझदार और जिम्मेदार नागरिक बने और ईश्वर के बतलाए मार्ग पर चले। ईश्वर संसार के सभी बच्चों को स्वस्थ रखे। आज बच्चों की भजन मंडली ने सुमधुर गीत गाए। बच्चों ने ड्राइंग कंपटीशन में सुंदर चित्र बनाए। बच्चों के लिए खेलकूद का आयोजन किया गया। इसी के साथ कलीसियाई समाचार समाप्त हुए। अगली बार फिर मुलाकात होगी नई खबरों के साथ। नमस्कार।
Radio Veritas Asia आपके लिए लेकर आए हैं RVA mobile app. RVA mobile app पर हमारे विभिन्न प्रकार के कार्यक्रमों का लाभ लें, हमसे जुड़ें और एशियाई ईसाइयत की आवाज़ का हिस्सा बने। आज ही ऐप स्टोर एवं प्ले स्टोर से RVA मोबाइल ऐप डाउनलोड करें।